जैपुर के बेनाड रोड इस्तित बोईतावाल में धुलंडी के दिन एक महीला से छेड़ चार और परिजनों से मारपीट का मामला सामने आया है लेकिन अभी तक करधनी पुलिस ने इस मामले में कोई कारवाई नहीं की है आरोपी खुलियाम घूम रहे हैं यहां तक की पेडित परिवार को धमकिया भी दी जा रही है वहीं पुलिस आरोपियों को गिरफ्तार करने से बच रही है दरसल दुलंडी के दिन योगेश और दिनेश समेत आदा दर्जन लोगों ने एक महीला से रहा चलते छेड़ चार की जब महीला के परिजनों ने इसका विरोध किया तो आरोपियों ने पूरे परिवार पर जान लिवा हमला कर दिया इस हमले में परिवार के सबी लोग घायल हो गए सूसा मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची थी और घायलों को समेस में भरती कराया गया था इन में से एक युवक की हालत गंभीर बनी हुई है वहीं अभी तक पुलिस ने आरोपियों को गिरफ़तार नहीं किया है यहां तक कि गंभीर धाराओं में मामला दर्ज ना कर महज 323 और 341 की धाराओं में मारपीट का मामला दर्ज किया इस मामले में जब करदनी था ना पुलिस से बाचीत की गई तो उन्होंने आरोपियों को गिरफ़तार किये जाने की दलील देते हुए अपना पला जार लिया अब देखना यह होगा कि पुलिस इस मामले में कोई कारवाई करती है या नहीं